Hi friends, welcome back to another video. आज की इस video में हम एक टॉपिक कवर करने वाले हैं कि जब भी आप प्रोडक्ट सोर्स करके लाते हैं मैन्युफैक्चरर से या किसी सप्लायर से और आप उसको Amazon या Flipkart या फिर Meesho पर सेल करते हैं, तो बहुत सारे लोगों के मेरे पास कमेंट आते हैं कि प्राइसिंग कैसे सेट करते हैं, मतलब मैं प्रोडक्ट को कितने रुपए में बेचूं जिससे मुझे प्रॉफिट हो। तो इस चीज़ की कैलकुलेशन बहुत सारे लोगों से गलत हो जाती है। तो मैं अपनी प्राइस कैसे सेट करता हूं आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। Video को मिस मत करना, पूरी video लास्ट तक देखना, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्योंकि प्राइसिंग का पूरा गेम है ऑनलाइन के बिजनेस में। यदि आपने प्राइसिंग ढंग से सेट नहीं की तो आपका बिजनेस लॉस में जा सकता है। तो जब भी हम प्राइसिंग की बात करते हैं तो प्राइसिंग का जो गेम है वो शुरू होता है सबसे पहले जो हम प्रोडक्ट सोर्स करके ला रहे हैं सप्लायर से या मैन्युफैक्चरर से, तो उस प्रोडक्ट को हमने कितने की बिलिंग हुई है, हमारे को वो प्रोडक्ट पर पीस कितने रुपए का पड़ा है, ये कैलकुलेशन आप निकाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मान लो आपने अपने सप्लायर से 100 पीस का ऑर्डर दिया अपने प्रोडक्ट का, या फिर 100 से ज़्यादा आपने प्रोडक्ट का ऑर्डर दिया है, तो वो आपको जीएसटी समेत इंक्लूडिंग जीएसटी आपको बिल काट कर आपका सप्लायर आपको देगा। तो आपको क्या करना है, अपने एक प्रोडक्ट का कॉस्टिंग प्राइस निकाल लेना है। आपका टैपिंग, शिपिंग लेवल और आपका जो पॉली बैग, इसका जो है हम मोटा मोटा दस रुपये का खर्चा मान लेते हैं। यदि आपको कॉरुगेटेड बॉक्स का इस्तेमाल करना पड़ रहा है तो फिर आपको उसका एडिशनल उसमें चार्ज आप जोड़ लीजिए। इसके बाद जो नेक्स्ट चार्ज होता है कंपनियों का, वो होता है कंपनियों के रेफरल फीस, जिन्हें हम आमतौर पर कमीशन भी कहते हैं। अलग अलग कंपनियों के अपने अलग अलग कैटेगरी पर अलग अलग कमीशन रेट हैं। ये आप किस कंपनी का कितना कैटेगरी पर कमीशन रेट है वो आप गूगल पर जाकर उस कंपनी की वेबसाइट पर उनका पूरा चार्ट आप देख सकते हैं। इन कंपनियों की एक दूसरी जो फीस होती है वो होती है शिपिंग चार्जेस। शिपिंग चार्ज की जो कैलकुलेशन है वो दो तरीके से होती है। पहला तरीका होता है आपके प्रोडक्ट का वेट, यानी कि आपके प्रोडक्ट का कितना वेट है। इन कंपनियों के अलग अलग वेट इन्होंने डिवाइड कर रखे हैं। जैसे जीरो से ढाई सौ ग्राम के अंदर आपका प्रोडक्ट है तो आपका इतना वेट लगेगा, और ढाई सौ ग्राम से 500 ग्राम के बीच है आपका प्रोडक्ट तो इनका कितना प्राइसिंग है। फिर इन्होंने 500 ग्राम से 1 केजी के बीच में कितना प्राइसिंग लगेगा। फिर इन्होंने जोन बांट रखे हैं, तीन जोनों में इन्होंने शिपिंग रेट बांट रखे हैं। जैसे एक लोकल जोन होता है, एक रीजनल और दूसरा नेशनल। लोकल में जो चार्जेस है, यदि आप जिस शहर से प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उसी शहर में कोई कस्टमर ऑर्डर करता है तो आपको लोकल चार्ज लगेगा, और जिस स्टेट में आप सेल कर रहे हैं उसी स्टेट से ऑर्डर आ रहा है या आपके पड़ोसी स्टेट से ऑर्डर आ रहा है तो उसमें रीजनल में जाएगा आपका शिपिंग का चार्जेस। और यदि नेशनल, यानी कि यदि आप यूपी से सेल कर रहे हैं और साउथ की किसी स्टेट में आप कोई कस्टमर ऑर्डर कर रहा है तो आपको नेशनल शिपिंग लगेगा।
तो इस तरह से शिपिंग चार्जेस को इन्होंने बांटा हुआ है। तो आप ये चेक कर लें कि आपका प्रोडक्ट कितने ग्राम का है और वो नेशनल में आप जो है कॉस्टिंग ऐड करके चलें। आप ये मान के चलें कि मेरे सारे ऑर्डर नेशनल से ही आएंगे, तो जिससे आपका एक एवरेज प्राइस आप फिक्स कर लेंगे, चाहे फिर आप रीजनल से आए, लोकल से आए, आप नेशनल जो प्राइस है, जो नेशनल shipping price है वो आप मान के चलिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं वेट के हिसाब से, मान लीजिए किसी किसी का प्रोडक्ट ऐसा होता है जिनका वेट तो कम होता है, जैसे 200 ग्राम, 250 ग्राम, लेकिन जो उनकी जो पैकेजिंग है, जो डायमेंशन है वो ज़्यादा होती है। तो कंपनियों ने यहाँ भी बड़ी चालाकी की है, उन्होंने क्या किया है, एक वॉल्यूमेट्रिक वेट बनाया। वॉल्यूमेट्रिक वेट दोस्तों क्या होता है, जब पैकेजिंग आपकी हो जाती है प्रोडक्ट की, तो उसकी पैकेजिंग होने के बाद लंबाई, उसकी चौड़ाई और उसकी जो हाइट है सेंटीमीटर में, इन तीनों का वैल्यू लेकर और उसको 5000 से डिवाइड करते हैं और जो वैल्यू आती है ग्राम में, फिर आपका वो निकल के आता है वॉल्यूमेट्रिक वेट। बहुत सारे लोग ब्लेजर और साड़ी वगैरह जो सेल करते हैं बॉक्स के अंदर, तो उनकी जो डायमेंशन ज़्यादा होती है, वेट कम होता है। तो वॉल्यूमेट्रिक वेट और प्लस आपका जो एक्चुअल वेट है, दोनों को सही तरह से कैलकुलेट करने के बाद आपको अपनी shipping price calculate करनी चाहिए। इसके अलावा फिर इनकी कुछ कलेक्शन फीस और एक फिक्स फीस भी होती है जो सक्सेसफुल सेल के ऊपर लगती है। यदि कोई आपका रिटर्न आ गया, आरटीओ आ गया, वो, वो सेल कंप्लीट नहीं हुई तो उसके ऊपर नहीं लगेगी। दोस्तों आपने अपने प्रोडक्ट की कॉस्टिंग इंक्लूडिंग जीएसटी, उस पर जो पैकेजिंग का जो खर्चा है वो, और उसके बाद कंपनी पर, जिस कंपनी पर आप सेल कर रहे हैं उसका referral fees, fix fees, commission, shipping fees सारी जो है ऐड करने के बाद मान लो आपके प्रोडक्ट की जो प्राइसिंग है वो आ गई 500, मतलब 500 आपको टोटल प्राइसिंग पड़ी है। अब आपको कितने रुपए में लिस्टिंग करनी चाहिए, सेल प्राइस कितनी आपको डिसाइड करनी चाहिए, ये अब यहाँ तक जो है समझने वाली पॉइंट है। यहाँ से आगे जो है अब आपको क्या करना है, जो प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं उस प्रोडक्ट को जिस प्लेटफॉर्म पर आप सेल करना चाहते हैं वहाँ जाइए और उस प्रोडक्ट को सर्च कीजिए। आपके जो कंपटीटर होंगे जो सेम प्रोडक्ट को पहले से सेल कर रहे हैं, आप उनकी प्राइसिंग देखिए जाकर कि वो कितने रुपए में उस प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं। फिर अपनी प्राइसिंग उसके अकॉर्डिंग आप सेट कीजिए। तो आपको मान लीजिए कि 500 आपकी कॉस्टिंग पड़ी, अब आप इस पर कितना परसेंट प्रॉफिट लेना चाहते हैं। मैं आपको यहाँ रिकमेंड करूंगा कि मिनिमम आप 20 से लेकर 25% तक मार्जिन अपना रखिए, इससे ज़्यादा भी आप रख सकते हैं जब आपकी सेल आना शुरू हो जाए, आपके प्रोडक्ट के ऊपर विजिबिलिटी, और जब आपके प्रोडक्ट के ऊपर विजिबिलिटी आ जाए तब आप बढ़ा सकते हैं, एक प्रीमियम प्राइस सेट कर सकते हैं। लेकिन 20 से लेकर 25% मार्जिन is good, बशर्ते कि यदि आपके उस प्रोडक्ट के रिटर्न्स ज़्यादा नहीं आते हैं। एक जो कॉस्ट है वो आपको रिटर्न्स की भी ऐड करनी चाहिए, क्योंकि कस्टमर रिटर्न आने पर कंपनी आपसे reverse shipping fees, forward shipping fees और अपना कमीशन वगैरह सारे आपके चार्जेस लगा लेती है, तो वो भी आपको अपनी कॉस्टिंग प्राइस में सेट कर लेना है। ये कैसे सेट करेंगे, मान लीजिए आप 100 ऑर्डर सेल कर रहे हैं पर डे, मतलब आपके 100 ऑर्डर मान लीजिए जा रहे हैं, या या आप चलो 100 मत मान लीजिए, छोटा फिगर ले लीजिए, 10 ऑर्डर आपके जा रहे हैं और 10 ऑर्डर में आपका एक कस्टमर रिटर्न आ जाता है।
तो एक कस्टमर रिटर्न के जो पैसे हैं, जितना कंपनी आपके ऊपर चार्जेस लगा रही है, वो 10 ऑर्डर में आपको डिवाइड कर देना है और उसकी जो प्राइसिंग निकल के आए तो वो उसको आपको भी ऐड करना है कॉस्टिंग में, जिससे आपको जो कस्टमर रिटर्न आ रहे हैं उनको आप मैनेज कर सकें और आप जो है लॉस में ना जाएं। अपनी कंप्यूटर की प्राइसिंग देखने के बाद आप देख लेंगे कि वो प्रोडक्ट कितने कितने रुपए में सेल हो रहे हैं और सेम प्रोडक्ट होना चाहिए। तो आप जो प्राइस है उनसे या तो इक्वल रख सकते हैं या फिर एक रुपया उनसे कम रख सकते हैं, सिर्फ ज़्यादा नहीं, एक रुपया कम रख दीजिए और वो आपके प्रॉफिट के जो 20% का मार्जिन है उसके बीच में आ रहे हों, तो स्टार्टिंग आप वहाँ से कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको यहाँ बताना भूल गया कि आपको जो एडवर्टाइजमेंट, जो आप पीपीसी कैंपेन लगाओगे अपने प्रोडक्ट के ऊपर, बिना कैंपेन लगाए नए सेलर के लिए ऑर्डर और विजिबिलिटी पाना प्रोडक्ट पर थोड़ा मुश्किल होता है। तो आपको पीपीसी एड कैंपेन तो स्टार्टिंग में रन करने पड़ेंगे, तभी आपके ऑर्डर्स आएंगे। तो वो भी कॉस्टिंग प्राइस आप ऐड कर लीजिए। मान लीजिए आप सौ रुपये या दो सौ रुपये पर डे का जो है कैंपेन लगा रहे हैं पीपीसी कैंपेन, उसकी प्राइसिंग भी अपने प्रोडक्ट में ऐड कर लीजिए। प्राइसिंग दोस्तों आप अपने हैंड से कभी भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। प्राइसिंग की ऐसा सीन नहीं है कि आपने एक बार प्राइसिंग डाल दी वो प्रोडक्ट की प्राइसिंग फाइनल हो जाती है। आप कभी भी अपने पोर्टल की डैशबोर्ड पर जाकर लिस्टिंग वाली टैब में अपनी प्राइसिंग कभी भी चेंज कर सकते हैं, इसका कोई इशू नहीं है। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि यदि मैंने एक बार प्राइसिंग डाल दी तो वही रहेगी, ऐसा नहीं है। आप कभी भी प्राइसिंग अपने हैंड से चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने प्रोडक्ट की प्राइसिंग सेट कर सकते हैं। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो Ecom Manvi को सेलेक्ट कर लीजिए। हम ई कॉमर्स से संबंधित वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर लाते रहते हैं। और इसके अलावा यदि आपकी कोई क्यूरी हो तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। धन्यवाद।